तो दोस्तों, भारत में बनने वाले हाई स्पीड रेल कॉरिडोर या फिर कहें बुलेट ट्रेन परियोजनाओं पर अब पहले की तुलना में बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, जिसमें शामिल हैं कंस्ट्रक्शन वर्क, भूमि अधिग्रहण, survey work, budget, international deals और मैन्युफैक्चरिंग। इन सभी प्रोजेक्ट पर बहुत फोकस के साथ काम किया जा रहा है और इन सब का ध्यान रख रही है N H S R C L यानी कि National High Speed Rail Corporation Limited. So इन्हीं सब के बीच से एक इंटरेस्टिंग अपडेट सामने निकल के आ रहा है जो जुड़ा हुआ है भारत की दूसरी बुलेट ट्रेन परियोजना यानी कि वाराणसी टू हावड़ा के बीच में बनने वाली हाई स्पीड रेल कॉरिडोर, जहां पर इस परियोजना को कंप्लीट होने के बाद लगभग दस स्टेशन का निर्माण किया जाएगा और इस परियोजना की कुल लंबाई लगभग सात सौ ग्यारह किलोमीटर है। तो अगर हम बात करें इस परियोजना के बारे में तो बनने वाली इस सात सौ ग्यारह किलोमीटर बुलेट ट्रेन परियोजना का जो सर्वे वर्क है वो उसको शुरू कर दिया गया है और कहा यह भी जा रहा है कि जिस तरीके से इस प्रोजेक्ट पर काम किया जा रहा है बहुत जल्द ये कंप्लीट हो जाएगी। यानी कि अगर हम कंपेयर करें भारत की पहली बुलेट ट्रेन परियोजना यानी कि मुंबई से लेकर के अहमदाबाद के बीच में बनने वाली पाँच सौ आठ किलोमीटर परियोजना और ये वाराणसी टू हावड़ा के बीच में बनने वाली परियोजना, तो ये भारत की दूसरी परियोजना पहली परियोजना से जल्दी बन करके तैयार हो जाएगी, ऐसा रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं। जहां पर अगस्त दो हज़ार इक्कीस को Tila consultant and contracts private limited के साथ एक जॉइंट वेंचर भी नियुक्त किया गया था जो इस परियोजना का सर्वे वर्क कंप्लीट करेगी। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ आप लोगों को यहाँ पर बताया तो पहले ये परियोजना सिर्फ कुछ गिने चुने रूट से ही जानी थी, लेकिन अब इसको थोड़ा सा अपग्रेड किया गया है, जहाँ पर ये परियोजना बिहार और झारखंड के भी कई राज्यों से होकर गुजरेगी, जिसमें शामिल हैं बक्सर, आरा, पटना, नवादा, धनबाद, आसनसोल, दुर्गापुर, बर्धमान और हावड़ा। इसी के साथ में सर्वेक्षण वर्क में कुछ और चीज़ें हाईलाइट की जा रही हैं, यानी कि कुछ ऐसे गांव को भी टारगेट किया जा रहा है जहां से इस परियोजना को इजीली कनेक्ट किया जा सके, ताकि सभी लोगों को इस परियोजना का लाभ बड़ी आसानी से मिल पाए। तो दोस्तों फाइनली भारत की इस बुलेट ट्रेन परियोजना पर भी काम होना शुरू हो गया है। आप लोगों की इसके बारे में क्या राय है कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। भारत के ऐसे ही अपडेट पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।